Hello hi friends, welcome to my channel. मैं हूं डॉक्टर पूनम और मैं आज आपको बताने वाली हूं Berberis aquifolium के बारे में। यह एक Homoeopathic medicine है। आजकल सभी लोग चाहते हैं कि सुंदर दिखे, उनका चेहरा जो है वो अट्रैक्टिव दिखे, तो इस मेडिसिन को आप यूज कीजिए। अगर आप सांवले हैं या काले हैं तो आपका जो चेहरा है वो fairness हो जाएगा, यानी आप गोरे दिखने लगेंगे, सुंदर दिखने लगेंगे। तो ये Homoeopathic medicine के बारे में मैं आज बताने वाली हूँ कि आप इसको किस तरीके से यूज कर सकते हैं और किस किस बीमारी में यूज कर सकते हैं और अपने आप को कैसे सुंदर बना सकते हैं और अपने चेहरे को भी कैसे सुंदर बना सकते हैं। तो इसके बारे में मैं आज आपको बताने वाली हूँ। अगर आप मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, मेरे चैनल पर नए हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो चलिए ज़्यादा देर नहीं करते हुए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे एक्विफोलियम के बारे में, यानी Berberis aquifolium के बारे में बात करेंगे। ये बहुत ही अच्छी Homoeopathic medicine है। ये आपको अंदर से, यानी आपके नेचुरली आपको सुंदर बनाती है। इतनी अच्छी Homoeopathic medicine है। अगर हमारे शरीर में मेलानिन पिगमेंटेशन ज़्यादा होने की वजह से लोग सांवले या काले दिखते हैं। अगर आपके शरीर में मेलानिन कम है तो आप गोरे दिखते हैं। अगर आपके शरीर में मेलानिन ज़्यादा है तो आप सांवले दिखते हैं। तो ये आपके शरीर में मेलानिन को बढ़ने नहीं देती, कम कर देती है और जिसकी वजह से आप सुंदर दिखते हैं। सबसे बड़ी बात कि यह एक ब्लड प्यूरिफाई है, यानी आपके खून को साफ रखती है, साफ करती है, जिससे आप अंदर से सुंदर दिखते हैं, यानी नेचुरली सुंदर दिखते हैं। और सबसे बड़ी बात, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। आप इस इसे आसानी से यूज कर सकते हैं और बहुत ही इजी है इसे यूज भी करना। तो मैं आज आपको बताऊंगी कि इसे किस किस बीमारी में यूज किया जाता है और आप इसे कैसे लगा सकते हैं और कैसे यूज कर सकते हैं, यानी कैसे पी सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि इसे किस किस बीमारी में यूज किया जाता है। तो सबसे पहले बात करते हैं एक्जिमा, यानी अगर आपके स्काल्प में एक्जिमा हो गया हो, खुजली हो रही हो, डेंड्रफ हो गया हो, तो आप इसे यूज कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा हेल्प करती है। आप इसे लगा भी सकते हैं और साथ में पी भी सकते हैं, बहुत ही अच्छा हेल्प करती है। दूसरा, आप अगर आपके चेहरे पर pimples है, किसी भी टाइप का pimples हो, कील हो, मुहासे हो, फोड़े हो, फुंसी हो, तो ये बहुत ही अच्छा हेल्प करती है उसे ठीक करने के लिए और साथ में ही आपके चेहरे को सुंदर भी बनाती है और आपके चेहरे को गोरा भी करती है। इतनी अच्छी ये Homoeopathic medicine है Berberis aquifolium.
और दूसरी बात, अगर आपके चेहरे पर Pimples होने की वजह से जो दाग धब्बे पड़ जाते हैं, ये इसे भी दूर करने के लिए बहुत ही अच्छा हेल्प करती है। यानी अगर आपको Pimples हुए हो, उसकी वजह से अंदर गड्ढे हो गए हो, दाग धब्बे हो गए हो, तो ये इसे भी हेल्प करती है। अगर आपके चेहरे पर Acne है, Pimples हो, मुहासे हो, किसी भी टाइप का मुहासे हो या Pimples हो, तो ये इसे ठीक करने के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्प करती है और साथ में ही आपके चेहरे को भी सुंदर बनाती है। यह डर्मेटाइटिस, सोरियासिस के लिए भी बहुत ही अच्छी रेमेडी है, आप इसे यूज कर सकते हैं। अगर आपका स्किन ड्राई है यानी सूखा है, ऑयली है या नॉर्मल स्किन है तो आप इसे यूज कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा हेल्प करती है आपको आपको अच्छा करने के लिए और साथ में ही आपको गोरा बनाने के लिए भी। और यह होम्योपैथिक जो मेडिसिन है Berberis aquifolium, यह Homoeopathic medicine अगर आपके चेहरे पर किसी भी प्रकार का Acne है तो वो उसे हटाने के लिए बहुत ही मददगार करती है, यानी बहुत ही अच्छा हेल्प करती है। अगर आपको किसी भी प्रकार का Eruption है, यानी मोस्टली देखते हैं कि शोल्डर पे Eruption हो जाता है, यानी पीठ पे, पीठ के साइड में भी Eruption हो जाते हैं, छोटे-छोटे दाने हो जाते हैं जो काले पड़ जाते हैं, तो आप इसे वहाँ पे लगा भी सकते हैं और पी भी सकते हैं। यह बहुत ही ज़्यादा हेल्प करती है उसे ठीक करने के लिए। आप इस मेडिसिन को एक से एक दो महीने यूज करेंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देती है यह Homoeopathic medicine. तो जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था, आपके शरीर में जितना ही मेलानिन पिगमेंटेशन कम होगा उतना ही आपका शरीर यानी आपका चेहरा गोरा दिखेगा। तो ये उसे कम करती है, बढ़ने भी नहीं देती। मैं यानी मेलानिन पिगमेंटेशन को ये Homoeopathic medicine कम करती है और उसे बढ़ने नहीं देती है। तो आइए देखते हैं और किस किस चीज़ों में ये यानी किस बीमारी में और काम करती है। अगर आपको Headache हो रहा है यानी सिर दर्द हो रहा हो तो भी ये बहुत ही अच्छा हेल्प करती है। अगर आपको पेट से संबंधी कोई बीमारी है यानी गैस हो, एसिडिटी हो या इंडाइजेशन हो रहा हो तो भी बहुत ही अच्छा हेल्प करती है यह मेडिसिन उसे ठीक करने के लिए। तो अब हम बात करेंगे कि इसे कैसे यूज करना है यानी इसे कैसे लगाना है। तो आप इसे लगा भी सकते हैं और पी भी सकते हैं। अगर आपको किसी भी टाइप्स का Pimples हो या फोड़े फुंसी हो, दाग हो, धब्बे हो, तो आप इसे लगा सकते हैं और उसे ठीक भी कर सकते हैं और साथ में इसे पी भी सकते हैं। तो आपको इसे कैसे लगाना है, आपको इसे रोज़ वाटर यानी गुलाब जल के साथ में लगाना है। अगर आप 20 बूंद Berberis aquifolium का ले रहे हैं, जैसे कि एक कटोरा लीजिए या बाउल लीजिए या कुछ भी लीजिए, वाटी लीजिए, उसमें 20 बूंद Berberis aquifolium का डालिए और 20 बूंद गुलाब जल का डालिए। उसे अच्छे से मिक्स करके आप उसे या तो अपनी उंगलियों से लगा लीजिए या तो कॉटन से भी आप लगा सकते हैं, यानी रुई से भी आप लगा सकते हैं। इस तरीके से आप अपने पूरे फेस पर लगा लीजिए और फिर ये मेरे ख्याल से आपको रात में लगाना ज़्यादा ही अच्छा रहेगा। अगर आप कहीं जाते नहीं हैं, दिन भर घर में ही रहते हैं, तो आप इसे घर में भी लगा के रख सकते हैं। बट रात में लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ताकि हमारे चेहरे को ये मेडिसिन बहुत देर तक हमारे चेहरे पे रहती है, जिसकी वजह से बहुत ही अच्छा इफ़ेक्ट आता है। तो आप इसे रात में भी लगा सकते हैं और अगर आप घर में ही रहते हैं तो दिन में भी लगा सकते हैं गुलाब जल के साथ में। अगर आपका चेहरा बड़ा है, यानी आपको ज़्यादा मेडिसिन मतलब ज़्यादा चाहिए लगाने के लिए, तो आप 30 बूंद एक Berberis aquifolium का ले लीजिए और 30 बूंद गुलाब जल का लेकर मिक्स करके अच्छे से लगा लीजिए। अब आपको इसे पीना कैसे है, आपको 15 बूंद, एक आधा कप पानी लेना है, उसमें 15 बूंद Berberis aquifolium का डाल देना है और इसे पी लेना है। इसे आप 3 बार पी सकते हैं, सुबह में, दोपहर में और रात में। इस तरीके से आप इसे पी भी सकते हैं और लगा भी सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने चेहरे को सुंदर, गोरा और ब्यूटीफुल बना सकते हैं और आप सुंदर दिख सकते हैं। जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, आप इसे यूज कर सकते हैं। 1 से 2 महीने तक आप इसे यूज कीजिए, आपको असर खुद ही दिखाई देगा कि आपका चेहरा कितना सुंदर हो गया और आप अंदर से ही कितने नेचुरली ब्यूटीफुल दिख रहे हैं। तो आज था ये मेरा Homoeopathic medicine Berberis aquifolium. अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न है तो आप मुझे कमेंट्स कीजिए, मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching my video.